नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम भरत अधिकारी और आप देख रहे हैं UK Wala bhaie YouTube channel. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि यूट्यूब पे वीडियो वायरल कैसे होती है। यूट्यूब पे वीडियो वायरल करने की कोई ऐसी सेटिंग होती है या फिर हम जब तक किसी से प्रमोट ना करा लें अपने चैनल को तब तक हमारी वीडियो वायरल नहीं होती, क्या ये सब कुछ सच है? आज यही वीडियो में आप लोगों का डाउट क्लियर करने वाला हूं। तो दोस्तों अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर देना एंड बेल आइकन को प्रेस कर देना ताकि इसी प्रकार की YouTube tips and trick video आपके लिए मैं लाता रहूँ। तो दोस्तों चलो शुरू करते हैं। तो दोस्तों लोग कहते हैं कि मैंने 100 वीडियो बना ली, 200 वीडियो बना ली, एक दिन में 2 वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, 3 वीडियो अपलोड कर रहा हूँ, मेरी यूट्यूब वीडियो तो वायरल ही नहीं हो रही है, मैं क्या करूँ यार? यूट्यूब की कोई ऐसी सेटिंग है मुझे बता दो कि मेरी यूट्यूब वीडियो वायरल हो जाए या मैं किसी से प्रमोट करवा लूँ। ऐसे बहुत सारे लोग सोचते हैं, लोगों का कहना है कि भाई जब तक हम प्रमोट ना कराएँ किसी से तब तक हमारा चैनल ग्रो नहीं करता, तब तक हमारे यूट्यूब वीडियो वायरल नहीं हो पाती। तो आपको बता दूँ ये सारी चीज़ें जो आपको लगता है ना कि ये प्रमोशन के बाद हमारी यूट्यूब वीडियो वायरल होगी, ये दिमाग से निकालो। हाँ मैं कह सकता हूँ प्रमोशन के बाद एक बड़ा यूट्यूबर अगर आपको प्रमोट कर दे तो आपके पास ऑडियंस आ जाएगी, लेकिन वो ऑडियंस टिकेगी कब तक? आप बताइए वो ऑडियंस रहेगी कब तक? आपका कंटेंट अगर अच्छा नहीं है तो वो ऑडियंस आपके पास रहेगी नहीं, वो वीडियो देखना बंद कर देगी। और जब वीडियो देखना बंद कर देगी एकदम से जो किसी ने प्रमोट किया आपको, आपका चैनल प्रमोट किया, वहाँ पे ग्रो कर रहा था वो ग्रो रुक जाएगा और आपका वहीं जो पहले वाला सिचुएशन थी, पहले वाली आपकी जो सिचुएशन थी, आप वहीं पे आ जाओगे। तो आप ये गलतफहमी निकाल दो कि प्रमोशन के बिना चैनल की कोई भी वीडियो वायरल नहीं हो सकती। यूट्यूब हर एक बंदे को, जितने भी यूट्यूब पे नए नए क्रिएटर हैं, आपको बता दूं यहाँ पे जितने भी गाइस काम कर रहे हैं, हर एक की एक वीडियो जरूर वायरल करता है। बस वहाँ पे बात ये होती है, कुछ कंडीशन होती है यूट्यूब वीडियो वायरल करने की, वो आपको बताना चाहूँगा। जब तक आप टाइटल, डिस्क्रिप्शन, थंबनेल, टैग लगाना अच्छे से नहीं सीख पाओगे तब तक आपकी कोई भी यूट्यूब वीडियो वायरल नहीं होगी। थंबनेल, टाइटल, डिस्क्रिप्शन ही अगर अच्छा नहीं है तो कौन आपकी वीडियो को देखेगा भाई? कौन आपकी वीडियो को सर्चिंग पे ही नहीं आ रही है, कौन आपकी वीडियो तक पहुंच पाएगा? जब तक ये सब कुछ आप जो है अच्छे से समझ नहीं पाओगे, सीख नहीं पाओगे, तब तक आपकी कोई यूट्यूब वीडियो वायरल नहीं होगी। आप चाहे 100 बनाओ, 200 बनाओ या 300 वीडियो बना लो, यूट्यूब वीडियो वायरल नहीं होती जब तक ये चीज़ें बंदा नहीं सीख पाता। अब बात करते हैं यहाँ पे कि इनको सीखने के बाद हमारी यूट्यूब वीडियो कब वायरल होती है। तो दोस्तों आपको बता दूं, जब आप टाइटल, डिस्क्रिप्शन, थंबनेल, टैग लगाना अच्छे से सीख जाते हैं तो उसके बाद आपकी एक वीडियो ज़रूर वायरल होगी। और कौन सी वीडियो वायरल होगी ये मैं यहाँ पे नहीं बता सकता, क्योंकि कौन वीडियो वायरल हो जाए ये तो भाई मुझे नहीं पता, मेरी कौन सी वीडियो वायरल होगी ये तो आपको भी नहीं पता, ये किसी को भी नहीं मालूम होता कि कौन सी यूट्यूब वीडियो वायरल हो जाए।
बस आपने हर YouTube वीडियो पे जो आप समझा रहे लोगों को वो बता रहे हैं, अगर वो आपने सही से किया है, जो आपने YouTube वीडियो पे बताई वो और अच्छे से आपने बताया है लोगों को, वहाँ पे समझाया है, तो आपकी वीडियो वायरल होने के बाद आपके पास सब्सक्राइबर कितने आएंगे आप सोच नहीं सकते। अगर वहाँ पे जो वीडियो आपकी वायरल होगी और उस वीडियो पर आपने कोई ऐसा बता रखा है जो कुछ हो ही नहीं रहा है, उस पर कुछ लोगों को अच्छा ही नहीं लग रहा है, तो कोई सब्सक्राइब ही नहीं करेगा। YouTube video viral का मतलब ये नहीं होता कि भाई वायरल हो गई तो तुम बन गए, तुम्हारे चैनल पे आ गए लाखों सब्सक्राइबर, बिल्कुल ऐसा नहीं होता फ्रेंड। अगर जो बता रखा है उसमें दम है कंटेंट में तो ही सब्सक्राइबर आएंगे, वरना वो वायरल होने के बाद भी कुछ नहीं होगा। क्योंकि मैंने ऐसे भी चैनल देखे हैं जिनके सब्सक्राइबर तो 2000 हैं, लेकिन उनकी जो वीडियो वायरल होती रखी है ना उस पर लाखों व्यूज हैं। अब आप सोचते रखते हैं कि उनकी जो वीडियो वायरल हुई थी क्या उस कॉन्टेंट में दम था? अगर वो वीडियो वहाँ पर वायरल हुई थी तो क्या लोग उसे सब्सक्राइब नहीं करते क्योंकि उस कॉन्टेंट में दम ही नहीं था भाई। अगर दम होता है तो क्या जहाँ पे लाखों व्यूज आ रखे हैं एक वीडियो में वहाँ पे 2000 सब्सक्राइबर रहते नहीं रहते फ्रेंड। आप ये गलतफहमी निकाल देना कि वायरल होने के बाद आप फेमस हो जाओगे, वायरल होने के बाद आपका चैनल ग्रो कर जाएगा। अगर कंटेंट में दम है तो आपका चैनल ग्रो कर जाएगा, ये आपको मैं बता देता हूँ। अगर कंटेंट में दम नहीं है तो ग्रो नहीं कर पाएगा। और बिना प्रमोशन के भी चैनल ग्रो करता है, ये आपको मैं बता देता हूँ। और प्रमोशन के बाद भी चैनल ग्रो नहीं करता, ये भी आपको मैंने बता दिया। तो दोस्तों आप आज इस वीडियो में अच्छे से समझ गए होंगे कि YouTube video viral कैसे होती है, YouTube video viral की कैसे जाती है, यूट्यूब वीडियो बिना प्रमोशन के कैसे वायरल होती है, ये सब आपके इस वीडियो में डाउट क्लियर हुए होंगे। तो दोस्तों वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, कमेंट करके बताना वीडियो कैसी लगी, और हाँ अपने भाई को Instagram पे भी जरूर फॉलो कर लेना। तब तक के लिए अलविदा फ्रेंड, मिलते हैं अगली कोई new YouTube tips and trick video लेके। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।